Gyan Gathri में आपका स्वागत है। मैं एकादशी की कथा कहने जा रही हूँ। बोल बांके बिहारी लाल की जय, विष्णु भगवान की जय, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। योगिनी एकादशी। धर्मराज युधिष्ठिर कहने लगे कि महाराज, मैंने ज्येष्ठ शुक्ला एकादशी के व्रत का महात्म सुना। अब आप कृपा करके आषाढ़ कृष्ण एकादशी की कथा का वर्णन कीजिए। इस एकादशी का क्या नाम है तथा क्या महात्म है, सो सब कृपा करके वर्णन कीजिए। श्री कृष्ण जी कहने लगे, हे राजन, आषाढ़ कृष्ण एकादशी का नाम योगिनी है। इस व्रत से समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। ये इस लोक में भोग और परलोक में मुक्ति देने वाली है। ये तीनों लोकों में प्रसिद्ध है। मैं तुमसे पुराणों में वर्णन की हुई कथा कहता हूँ, सो ध्यान पूर्वक सुनो। स्वर्ग धाम की अलकापुरी नामक एक नगरी में कुबेर नाम का एक राजा रहता था। वे शिव भक्त था और प्रतिदिन शिव की पूजा किया करता था। हेम नाम का एक माली पूजन के लिए उसके यहाँ फूल लाया करता था। उस हेम माली की विशालाक्षी नाम की अत्यंत सुंदर स्त्री थी। एक दिन वे मानसरोवर से पुष्प तो ले आया, किंतु अपनी पत्नी के साथ हास्य विनोद तथा रमण करने लगा। इधर माली दोपहर तक पुष्प लेकर राजा के पास नहीं पहुँचा। उधर राजा उसकी राह देखता रहा। अंत में कुबेर ने सेवकों को आज्ञा दी कि तुम लोग जाकर हेमा, हेम माली के न आने का कारण का पता लगाओ, क्योंकि वे अभी तक पुष्प नहीं लाया। सेवकों ने कहा, महाराज, वे अति पापी है और कामी है, अपनी स्त्री से हास्य विनोद कर रहा होगा। ये सुनकर कुबेर ने क्रोधित होकर उसे बुलाया। हेम माली राजा के भय से कांपता हुआ उपस्थित हुआ। राजा कुबेर क्रोध के मारे जिसके होठ कांप रहे थे कहने लगा, अरे पापी नीच कामी, तूने मेरे पूजनीय ईश्वर के भी ईश्वर श्री शिवजी महाराज का अनादर किया है, इसलिए मैं तुम्हें शाप देता हूँ कि तुम स्त्री का वियोग सहेगा और मृत्यु लोक में जाकर कोड़ी होगा। कुबेर के शाप से हे माली का स्वर्ग से पतन हो गया और उसी क्षण पृथ्वी पर गिर गया। भूतल पर आते ही उसके श्वेत कोढ़ निकल आया। उसकी स्त्री भी उस समय अंतर्ध्यान हो गई। मृत्यु लोक में आकर उसने महान दुख भोगे। भयानक जंगल में जाकर बिना अन्न और जल के भटकता रहा। रात्रि को निंद्रा भी नहीं आती थी, परंतु शिवजी की पूजा के प्रभाव से उसको पिछले जन्म की स्मृति का ज्ञान अवश्य रहा। घूमते घूमते एक दिन वे मार्कंडे ऋषि के आश्रम में पहुँच गया, जो ब्रह्मा से भी अधिक वृद्ध थे, जिनका आश्रम ब्रह्मा की सभा के समान लगता था। हे माली, वहाँ जाकर उनके पैरों में पड़ गया।
उसको देखकर मार्कंडेय ऋषि बोले कि ऐसा कौन सा पाप किया है जिसके प्रभाव से तू कोढ़ी होकर महान दुख भोग रहा है। माली कहने लगा कि मैं कुबेर का सेवक हे माली हूँ। मैं राजा की पूजा के लिए नित्य प्रति पुष्प लाया करता था। एक दिन मुझे अपनी स्त्री के साथ विहार करते हुए देर हो गई और दोपहर तक पुष्प लेकर नहीं पहुँचा तो उन्होंने मुझे शाप दिया कि तुम्हें स्त्री का वियोग होगा और मृत्यु लोक में जाकर कोढ़ी बनकर दुख भोगेगा। इस शाप से मैं कोढ़ी होकर अत्यंत दुख भोग रहा हूँ। अतः आप कोई ऐसा उपाय बताएँ जिससे मेरा ये दुख दूर हो जाए। इस पर मार्कंड ऋषि बोले कि तूने मेरे सम्मुख चूँकि सत्य वचन के हैं, इसलिए मैं तेरे उद्धार के लिए एक व्रत बताता हूँ। यदि तू आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की योगिनी नाम की एकादशी का विधि पूर्वक व्रत करेगा तो तेरे सब पाप नष्ट हो जाएँगे। ये सुनकर हे माली ने अत्यंत प्रसन्न कर मुनि को साष्टांग प्रणाम किया। मुनि ने उसको अत्यंत स्नेह के साथ उठाया। हे माली ने मुनि के कथा अनुसार विधि पूर्वक योगिनी एकादशी का व्रत किया और उसके प्रभाव से अपने पुराने स्वरूप में आकर अपनी स्त्री के साथ विहार करने लगा। हे राजन, ये योगिनी एकादशी का व्रत अट्ठासी हज़ार ब्राह्मणों को भोजन कराने के बराबर फल देता है। इसके व्रत से समस्त पाप दूर हो जाते हैं और अंत में स्वर्ग प्राप्त होता है। बोलो, बांके बिहारी लाल की जय। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। बोलो, एकादशी महात्म की जय।